नमस्ते दोस्तों, welcome to the Gyaan electrical. So friends, आज का हमारा जो वीडियो का टॉपिक है वो है hazardous area classification. तो गाइस, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि hazardous area classification है क्या और ये हमारे इलेक्ट्रिकल फील्ड में वो कैसे इंपॉर्टेंट है। और कोई भी इंटरव्यूअर अगर आपको इंटरव्यू में ऐसा पूछे कि hazardous area classification क्या है, तो आप ये वीडियो कंप्लीट देख लोगे तो आप एक्सप्लेन कर पाओगे कि hazardous area classification क्या है। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो फ्रेंड्स, जो hazardous area classification है वो तीन जोन में डिवाइड किया रहता है, जैसे zone 0, zone 1 और zone 2. अब वो क्या है उससे समझने से पहले हम ये समझते हैं कि hazardous area classification करते क्यों हैं भाई। तो इस hazardous area classification करने के पीछे का मेन रीज़न ये है कि जो कोई भी रिफाइनरी है या तो फिर कोई भी केमिकल इंडस्ट्रीज जो है वो गाइस क्या है कि उसमें काफ़ी सारे ऐसे केमिकल्स रहते हैं जो जिसका जिसमें पोटेंशियल है एक्सप्लोजन होने का, मतलब कि वो फट के या तो फिर बहुत, बहुत बड़ा धमाका कर सकता है, तो उसमें पोटेंशियल है ऐसा एक्सप्लोजन होने का। तो अगर वो एक्सप्लोजन होगा तो गैस क्या होगा कि वहाँ पे जो लोग काम कर रहे हैं, पर्सन जो काम कर रहे हैं, उसकी फैटेलिटी हो सकती है या तो फिर उसको डैमेज कर सकती है। सेम वे जो प्लांट है, प्रॉपर्टी है, उसको भी डैमेज करेगी और साथ में एनवायरनमेंट को भी डैमेज करेगी। तो ये सब चीज़ें होगी अगर हम उसमें कुछ प्रॉपरली टेक केयर नहीं करेंगे तो। तो गाइस, ये सब चीज़ों को निगलेक्ट करने के लिए कि जो इसमें जो केमिकल्स जो हैंडल हो रहे हैं वो जो पोटेंशियल टू फॉर एक्सप्लोजन है, ऐसा केमिकल है, उसको हमें थोड़ा एक्स्ट्रा प्रोटेक्टिव रखना पड़ेगा, एक्स्ट्रा केयर करना पड़ेगा। तो ऐसे जो जो एरिया इंडस्ट्री में रहते हैं उसको ऐसे कोऑर्डिनेट किया रहता है कि हजार्ड के हिसाब से उसको कोऑर्डिनेट किया रहता है zone 0, zone 1 and zone 2 में। तो गाइस, जो zone 0 है वो सबसे ज़्यादा क्रिटिकल जोन कहता है कि वहाँ पे ऐसे जो केमिकल्स है या तो फिर ऐसे गैसेस जो है वो कंटिन्यूसली प्रेजेंट रहते हैं। जो zone 1 है वो थोड़ा zone 0 से थोड़ा कम क्रिटिकल है और zone 2 है वो लेस क्रिटिकल जोन में आता है। तो इस हिसाब से डिवाइड किया जाता है। और चलो इसके बारे में इन डेप्थ अब हम देखते हैं। तो गाइस zone 0, अब zone 0 के बारे में क्या है इसकी zone 0 इसका मतलब ऐसा होता है कि कोई ऐसा एरिया जहाँ पे ऐसा एक्सप्लोजिव एटमॉस्फेयर, अब गाइस मैं एक्सप्लोजिव एटमॉस्फेयर बोलूँ तो इसका मतलब आपको समझ लेना है कि एक्सप्लोजिव एटमॉस्फेयर में चाहे ऐसा कोई एक्सप्लोजिव जिसमें फटने जो बड़ा धमाका कर सके ऐसा कोई केमिकल है, वो लिक्विड फॉर्म में है या तो फिर गैस फॉर्म में है, वो कोई भी फॉर्म में है जिसको जिससे वो क्या कि बड़ा कोई एक्सप्लोजन कर सके, तो ऐसा एटमॉस्फेरिक एक्सप्लोजिव एटमॉस्फेयर प्रेजेंट हो। तो ऐसा zone 0 मतलब कि ऐसा एरिया जहाँ पे कंटिन्यूसली या तो फिर बहुत लंबे टाइम तक ऐसा एक्सप्लोजिव एटमॉस्फेयर प्रेजेंट हो, उस एरिया को zone 0 बोलते हैं। तो जैसे अगर कहीं मैं आपको एग्जांपल के साथ बताऊं तो इसका मतलब होता है कि जो कोई भी टैंक है, फॉर एग्जांपल पेट्रोल की टैंक है, तो पेट्रोल है वो इटसेल्फ क्या है गाइस कि अगर उसको कहीं से इग्निशन सोर्स मिल जाएगा, कहीं से भी उसको आग मिल गया, तो क्या होगा कि वो पूरा जल जाएगा और पूरा मतलब फट जाएगा, तो उसको बोलते हैं एक्सप्लोजिव एटमॉस्फेयर। तो जो ये टैंक है, ये टैंक के अंदर का जो पेट्रोल है, तो ये टैंक हुआ, इसके अंदर ऐसा एक्सप्लोजिव एटमॉस्फेयर है, तो ये जो टैंक हुआ वो zone 0 हुआ, इसको हम zone 0 बोलेंगे, जैसे यहाँ पे दिखा है zone 0. तो आई होप आप समझ गए होंगे कि zone 0 मतलब कि ऐसा एरिया जहाँ पे कंटिन्यूअसली या तो फिर बहुत ही लंबे टाइम तक कंटिन्यूअसली ऐसा जो कोई एक्सप्लोजिव एटमॉस्फेयर रहेगा या तो फिर कोई एक्सप्लोजिव लिक्विड या तो फिर एक्सप्लोजिव गैस रहेगा, उस जोन को हम, उस एरिया को हम zone 0 कहते हैं। तो गाइस अब एक एग्जाम्पल के साथ अगर हम समझे तो जैसे आप ये देख रहे हो एक पेट्रोल पंप का एनिमेशन जैसा डायग्राम है। तो गाइस ये जो ट्रक है, ट्रक रिफाइनरी में से ट्रक जो ट्रा, ट्रांसपोर्ट करेगा ये क्रूड को, सॉरी क्रूड को नहीं पेट्रोल या डीजल को, तो ये ये टैंक है उसके अंदर पेट्रोल है, प्लस जो रिफाइनरी के अंडरग्राउंड टैंक होगा, ये एक टैंक है रिफाइनरी का, तो ये दोनों टैंक है उसके अंदर क्या रहेगा, पेट्रोल रहेगा। तो जिसके अंदर पेट्रोल रहेगा यानी कि जिसके अंदर कंटिन्यूसली अथवा लंबे टाइम तक ऐसा एक्सप्लोजिव एटमॉस्फेयर रहेगा उसको zone 0 बोलते हैं। तो यहाँ पे इन दोनों को zone 0 बोला है। तो आई होप आई होप आप समझिए कि zone 0 जो है वो क्रिटिकल जोन है कि वहाँ पे ऐसे एक्सप्लोजिव पोटेंशियल है, ऐसे एक्सप्लोजिव होने के मटेरियल को उसको zone 0 बोलते हैं। अब गाइस हम नेक्स्ट बात करेंगे zone 1 के बारे में। तो zone 1 मतलब गाइस क्या कि इट इज़ अ एरिया, मतलब कि ये ऐसा एरिया है कि वहाँ पे ऐसे एक्सप्लोजिव एटमॉस्फेयर क्रिएट होने का चांसेस है, यानी कि may be present during the normal operation, मतलब कि जब आप उसको ऑपरेशन में लाओगे उस टाइम पे शायद हो सकता है कुछ लीकेज की वजह से या तो फिर कुछ ह्यूमन एरर की वजह से ऐसा हो सकता है। तो चलो उसके बारे में थोड़ा बता देते हो। तो सेम एग्जाम्पल गाइज हम लेंगे कि जो पेट्रोल पंप वाला जो एग्जाम्पल था वही एग्जाम्पल के साथ बात करेंगे तो आपको आसानी होगी। तो यहाँ पे गाइज क्या है कि zone 0 तो आप समझिए कि जहाँ पे कंटिन्यूसली प्रेजेंट रहता है उसको zone 0 बोलते हैं। अब गाइज क्या होगा कि जब आप ये जो ट्रक है उसमें से जो कंटेनर में से जो आया पेट्रोल उसको आप ट्रांसफर करोगे ये अंडरग्राउंड टैंक में, उस टाइम पे गाइस क्या होगा कि ये जो पाइप है वो क्या होगा, पाइप में से ये पेट्रोल है वो ट्रांसफर होके यहाँ पे ये अंडरग्राउंड टैंक में आएगा। बट जब आप ऑपरेट करोगे, इसको ऑपरेट करोगे, यहाँ से यहाँ तक पेट्रोल लाओगे, तो कुछ चांसेस है कि ये जो पाइप है उसमें लीकेज हो गया या तो फिर पंप है उसमें लीकेज हो गया, तो ये आजू बाजू का एरिया है, मतलब कि जब आप ऑपरेशन करते हो उस टाइम पे अगर कहीं पे लीकेज हुआ तो उस एरिया में अगर पेट्रोल है वो स्प्लिट होगा, तो उस एरिया को zone 1 में बोलते हैं। सेम वे गाइस यहाँ पे पेट्रोल पंप का डीपी है, डिस्पेंसर यूनिट बोलते हैं। अब ये डिस्पेंसर यूनिट है और ये आपका कार है तो ये कार में, कार के में जब आप पेट्रोल फिल करते हो उस टाइम पे भी अगर ये नोजल में से कहीं पे पेट्रोल लीक हुआ तो बहुत चांस कम है, बट अगर हुआ तो यहाँ पे भी चांसेस है कि फायर हो सकती है। तो उस एरिया को बोलते हैं zone 1। तो आप समझ गए होंगे कि जब आप ऑपरेट करते हैं, जब zone 0 में से किसी चीज़ को ऑपरेट करते हैं, बाहर निकालते हैं या तो फिर कहीं दूसरी जगह सेंड करते हैं, उस टाइम पे अगर मशीन की गलती या तो फिर ह्यूमन की गलती या तो फिर कोई लीकेज की वजह से अगर स्प्लिट होगा तो उस एरिया में अगर लिक्विड फैलता है तो वो उसको zone 1 बोलते हैं, उस ऐसे एरिया को zone 1 बोलते हैं। अब गाइस एक जो टाइम के हिसाब से भी एक ग्रेडिंग किया रहता है कि अगर लेस देन, हम zone 0 की पहले बात करें तो zone 0, zone 0 में गाइस क्या है कि अगर मोर देन या तो फिर इक्वल टू 1000 आवर अगर ऐसा एटमॉस्फेरिक एक्सप्लोजिव एटमॉस्फेयर प्रेजेंट है तो उस एरिया को हम zone 0 बोलते हैं। मतलब कि कोई ऐसा एरिया जैसे कि ये टैंक है, ये टैंक में अगर आप साल गिनोगे कि एक साल में एक हज़ार कलाक, एक हज़ार कलाक तक तो ये पेट्रोल रहने ही वाला है, क्योंकि ये टैंक का पर्पज़ ही यही है। तो इस एरिया को इसीलिए हमने zone 1 zone 0 में इसको हमने डाला है। सेम वे ये पेट्रोल की टैंक है, इसको भी हमने इसे zone 0 में डाला है क्योंकि ये टैंक का काम ही है उसको पेट्रोल को कैरी करना। तो वो साल में आप गिनोगे कि 1000 घंटा तो हो ही जाएगा, तो 1000 घंटे से ज़्यादा या तो फिर 1000 घंटा रहेगा तो क्या होगा कि इसीलिए इसको हमने zone 0 में डाला है। सेम वे zone 1 के लिए एक इक्वेशन ऐसा है कि 10 आवर टू 1000 आवर, इतने टाइम तक अगर साल में इतने टाइम तक अगर कोई एटमॉस्फेरिक एक्सप्लोजिव मटेरियल रहा तो उसको हमें zone 1 में कंसीडर कर लेना है। तो गाइस ऐसी भी गलती काफ़ी बार होती है और ऐसी मिली है कि भाई पेट्रोल पंप है, काफ़ी सारे पेट्रोल पंप में कि लीकेज होता है ऐसे कि यहाँ से टैंक में से, ट्रक में से टैंक में ट्रांसफ़र करते हुए या तो फिर डिस्पेंसर यूनिट में से जो पेट्रोल भरते हैं हम गाड़ी में, उस टाइम पे कहीं पे लीकेज मिलता है और अगर सालाना हम उस लीकेज का कैलकुलेशन करें तो वो 10 आवर से उससे ज़्यादा हो जा रहा है। तो इसीलिए हमने ये एरिया है और ये एरिया है इनको zone 1 में कन्वर्ट कर दिया है, उसको zone 1 में कंसीडर किया है। वैसे ही रिफाइनरी में भी ऐसा कैलकुलेशन करके ही zone 0 और zone 1 और zone 2 कंसीडर किया जाता है। अब हम बात करेंगे गाइस जो लास्ट लेस क्रिटिकल जो पार्ट है zone 2। मतलब zone 2 मतलब गाइस क्या हुआ कि ऐसा एटमॉस्फेरिक एक्सप्लोसिव एटमॉस्फेरिक जो एनवायरनमेंट है वो बहुत ही शॉर्ट पीरियड, बहुत ही मतलब कि रेयर टू रेयर जो एरिया है वहाँ पे चांस है, उस एरिया को हम zone 2 में कंसीडर करते हैं कि मतलब वहाँ पे नॉर्मली कुछ प्रेजेंट नहीं होगा, बट बहुत ही रेयर सिचुएशन में अगर हुआ तो उस एरिया को हमें zone 2 में कन्वर्ट करना है, zone 2 में कंसीडर करना है। जैसे कि अभी सेम एग्जांपल के साथ अगर हम गिने तो गाइस ये वाला पार्ट मतलब zone 2 मतलब कि जो पेट्रोल पंप है वो पेट्रोल पंप का आउटर एरिया, मतलब कि जो आप पेट्रोल भरवाने जाते हो तो पेट्रोल पंप का जो पूरा एरिया है, कारपेट एरिया है, उसको बाद में जो zone 0 और zone 1 से बात करने के बाद जो भी एरिया बचा उसको हम zone 2 में कंसीडर करते हैं। क्योंकि गाइस ऐसा बहुत कम रेयर टू रेयर चांस होता है कि आपने कभी देखा होगा कि पूरा पेट्रोल पंप है उसमें पेट्रोल पेट्रोल हो गया या तो फिर डीजल डीजल हो गया, तो ऐसे एरिया को zone 2 में कंसीडर करते हैं। और गाइस zone 2 का जो टाइम है वो guys less than ten hours है, less than ten hours per year, मतलब कि ऐसा एरिया जहाँ पे 10 घंटे से भी कम टाइम साल में अगर पेट्रोल पड़ा है या तो फिर कोई ऐसा एक्सप्लोसिव एटमॉस्फेयर पड़ा है तो फिर उसको zone 2 में कंसिडर करते हैं। तो आई होप गाइस आप समझ गए होंगे कि zone 1, zone 0, zone 1 and zone 2 क्या है। गाइस कोई भी अगर इंटरव्यूअर आपको क्वेश्चन पूछे कि hazardous area हमें ELECTRICAL में क्या हेल्प करता है, ये तो पूरा ऑपरेशन रिलेटेड हो गया। तो ELECTRICAL में हमें क्या है कि गाइस कोई भी ऐसा जो एटमॉस्फेयर, ऐसा गैसेस जो है, एक्सप्लोजिव गैसेस है या तो फिर एक्सप्लोजिव लिक्विड है, तो वो गाइस क्या है कि उसको फायर होने के लिए गाइस क्या है कि एक सिर्फ एक स्पार्क चाहिए। अगर उसको स्पार्क मिल गया, क्योंकि ऑक्सीजन तो एटमॉस्फेयर में रहेगा ही, तो ऑक्सीजन तो रहेगा ही, सिर्फ उसको एक स्पार्क की रिक्वायरमेंट। अगर ये स्पार्क कहीं से भी मिल गया तो क्या होगा कि वो पूरा जो प्लांट है उसको मतलब कि वो कुछ भी कर सकता है, बड़ा डिजास्टर हो सकता है। तो वो स्पार्क ना मिले, क्योंकि अगर हमारा ELECTRICAL डिवाइस है वो इटसेल्फ स्पार्क जनरेट करता है, क्योंकि हमारा ब्रेकर है वो ऑन ऑफ होता है तो उस टाइम पे भी स्पार्क होता है। सेम वे मोटर है उसके अंदर भी कई बार ऐसा मिला है कि भाई मोटर की टीवी है उसके उसके अंदर भी शॉर्ट सर्किट के वजह से स्पार्क हो सकता है, या तो फिर मोटर का फैन है वो कहीं पे घिस जाए तो भी स्पार्क हो सकता है। मतलब काफ़ी सारे हमारे ELECTRICAL के रीज़न है जिसमें स्पार्क हो सकता है। और अगर ये स्पार्क मिल गया वहाँ के जो वहाँ जो एटमॉस्फेयर है वहाँ पे जो गैस प्रोड्यूस हुआ है, एक्सप्लोजिव गैस प्रोड्यूस हुआ है उसे, तो क्या होगा कि तुरंत बड़ा फायर हो जाएगा और बड़ा इंसिडेंट हो जाएगा। तो ऐसी सिचुएशन क्रिएट ना हो, इसीलिए हम गाइस ऐसे जो एरिया है, zone 0 एरिया है, zone 1 एरिया है और zone 2 एरिया है, उसमें उस हिसाब से हम ELECTRICAL इक्विपमेंट सिलेक्ट करते हैं। For example guys flame proof equipment है तो वो ऐसा इक्विपमेंट है कि उसमें शायद अगर इनसाइड कुछ ब्लास्ट भी हो जाएगा हमारे ELECTRICAL इक्विपमेंट में, तो बाहर जो उसका जो फ्लेम्स निकलेगा या तो फिर स्पार्क, स्पार्क तो बाहर आएगा ही नहीं, बट फ्लेम्स निकलेगा वो इतना कम टेम्परेचर वाला निकलेगा कि वो जो बाहर गैसेस या तो फिर कोई लिक्विड है उसे फायर नहीं कर पाएंगे। तो उस हिसाब से हम ELECTRICAL इक्विपमेंट को सिलेक्ट करते हैं, इसीलिए hazardous area classification ELECTRICAL में इंपॉर्टेंट है, ऐसे आपको आंसर देना है। सो थैंक यू गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, और अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक हम आपके लिए लाते रहेंगे। थैंक यू गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।